नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। आज आपको बताने वाला हूं फ्यूचर्स में रोल ओवर क्या होता है, रोल ओवर का बेनिफिट क्या है और चीजें आपको कैसे समझनी है। यहाँ पे यहाँ पे देखो, मैंने जो है HDFC bank buy किया है ट्वेंटी नाइन्थ मार्च का 1603 पे, और ये इसका एक लॉट में 550 क्वांटिटी है और यहाँ पे मुझे लॉस दिख रहा है ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड रुपीज का। यही देखो आपका मार्च का 1610 का जो है आपका यहाँ पे HDFC bank का जो है कॉल ऑप्शन है, इसका वैल्यू 5 पैसे का हो गया है। मैंने इसको बाई किया था ट्वेंटी फोर्थ फेब 2023 को। अगर उसी डेट को मैं बाई करता मान लो 1610 का कॉल ऑप्शन HDFC bank का, उस समय इसका रेट चल रहा होगा मान लो सेवेंटी रुपीज़ या एट्टी रुपीज़, तो सारे के सारे पैसे मेरे यहाँ पे जीरो हो गए होते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपका टाइम वैल्यू एक्सपायरेशन है, लेकिन यहाँ पे आपका टाइम वैल्यू एक्सपायरेशन नहीं है। जो भी प्राइस पे आपने एंट्री किया है, जो प्राइस आपका चल रहा है, उसके बीच में जो डिफरेंस है आपका, वही आपका लॉस होगा, उसको लॉट साइज से मल्टीप्लाई कर देना। कॉन्सेप्ट क्लियर? अब बोलोगे सर मुझे मान लो प्रोस्पेक्ट जो है अच्छा दिख रहा है नेक्स्ट मंथ में कि HDFC bank जो है ये ऊपर जा सकता है, तो मुझे क्या करना चाहिए, मुझे लॉस बुक करना चाहिए या क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे इसके लिए एक टर्म आता है रोल ओवर। रोल ओवर का मतलब क्या होता है, आज तो एक्सपायरी है, ट्वेंटी नाइन्थ मार्च का एक्सपायरी है, मतलब थ्री थर्टी को ये कॉन्ट्रैक्ट आपका एक्सपायर हो जाएगा। मतलब आपने डिलीवरी के लिए अप्लाई किया है तो ये आपके डीमेट में चला आएगा, अप्लाई नहीं किया है तो जो भी आपका प्रॉफिट एंड लॉस हो रहा है वो सेल हो जाएगा, जो भी ब्रोकर है आपका सेल कर देगा और नेक्स्ट वर्किंग डे जो भी आपका लॉस है या प्रॉफिट है आपके फंड्स में क्रेडिट कर देगा या डेबिट कर लेगा। अब क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, आपको करना क्या है, बस यहाँ पे ये लॉस हो रहा है ना, अगर आपको लग रहा है HDFC bank next month perform करने वाला है तो क्या करो, आप मार्च मंथ का जो है यहाँ पे फ्यूचर जो है वो सेल कर दो और अप्रैल मंथ का फ्यूचर जो है वो बाई कर लो। जो आपका बाइंग प्राइस है वो नोट डाउन कर लेना, जो आपको फ्यूचर बाइंग में और सेलिंग में चार्ज लगा है वो नोट डाउन कर लेना, उसको ऐड कर देना और उससे ऊपर मान लो गया तो वो आपका प्रॉफिट है, सिंपल टर्म में समझो। तो रोल ओवर किसको बोलते हैं, मान लो ये मार्च मंथ का मेरा कॉन्ट्रैक्ट है, इसमें लॉस दिख रहा है, मैं क्या करूंगा, मार्च मंथ के कॉन्ट्रैक्ट को मैंने बाई किया था, स्क्वायर ऑफ का मतलब देखो मैंने यहाँ पे बाई किया है तो सेल कर दो, स्क्वायर ऑफ का मतलब है बाई किया तो सेल कर दो, सेल किया तो बाई कर दो, पोजीशन क्लोज कर दो। मैंने सेल कर दिया, यहाँ पे मैंने मार्च मंथ का HDFC bank मैंने सेल कर दिया फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड लॉस में। मैं उसी समय क्या करूंगा, मैं यहाँ पे HDFC bank जो है अप्रैल मंथ का बाई कर लूंगा इंस्टेंटली और ये मैंने बाई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। सिंपल, मेरे पास एक महीने का टाइम जो है एक्सटेंड हो गया है। मेरा मार्च मंथ का कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें मुझे लॉस दिख रही थी, मैंने क्या किया, मार्च मंथ के कॉन्ट्रैक्ट को सेल कर दिया और अप्रैल मंथ के कॉन्ट्रैक्ट को बाई कर लिया, लेकिन मेरा एंट्री प्राइस जो है वो सिक्सटीन हंड्रेड थ्री का ही है। तो मेरा बाइंग प्राइस जो है सिक्सटीन हंड्रेड थ्री का था पहले, अब सिक्सटीन हंड्रेड फोर का हो गया है, वन रुपीज, मतलब एक महीने में आपको वन रुपीज का कॉस्टिंग एक्स्ट्रा पड़ गया है। अगर मान लो सिक्सटीन हंड्रेड फोर के ऊपर गया तो वो आपका प्रॉफिट है। ऐसे ही आपका फ्यूचर में जो है आपको कॉस्टिंग देखनी होगी, नेक्स्ट मंथ के कॉन्ट्रैक्ट को आपको रोल ओवर करना होगा। ध्यान रखना फ्यूचर जो है बस ऐसे ही काम करता है, यहाँ पे आपका टाइम वैल्यू डीके नहीं होगा, बस आपको मार्जिन मेंटेन करना होगा। जो लॉस होता है उस लॉस के लिए आप एम टू एम मेंटेन करो और कोशिश करो कंपनी अच्छी चूज करना। और कंपनी आप बहुत बुरी चूज कर लोगे, जैसे येस बैंक का हुआ था हाल या फिर DHFL का हुआ था, वो एफ एंड ओ में था, तो आपको लॉस जो है अनलिमिटेड हो सकता है। ये चीज ध्यान रखना, कोशिश करो इंडेक्स में करो, ऐसे ही वर्कआउट करता है। बस फ्यूचर में क्या होगा, बाय करना, जो कॉस्टिंग आती है वो ऐड कर लेना, और आपको लग रहा है प्रोस्पेक्ट ऊपर जाएगा तो बस आप बस बैठे रहो। अगर मान लो अप्रैल मंथ में भी जो है इसका प्राइस यहाँ पे रीच नहीं किया जो मेरा बाइंग प्राइस है, मैं क्या करूंगा, अप्रैल मंथ में भी सेल कर दूंगा एक्सपायरी को और मई मंथ का कॉन्ट्रैक्ट बाई कर लूंगा। इसको मैं अप्रैल से मई में रोल ओवर कर दूंगा। कब तक रोल ओवर करूंगा, जब तक मेरा जो है कॉस्टिंग या फिर प्रॉफिट जो है नहीं चला है। तो ये एक बेनिफिट है आपको फ्यूचर्स में, जो बेनिफिट आपको ऑप्शंस में नहीं मिलता है। ऑप्शंस बाय करोगे, यहाँ पे देखो ऑलरेडी जो है ये जीरो हो चुका है। यहाँ पे आपका यही कॉन्सेप्ट है रोल ओवर का। यहाँ पे देख लो बॉस लिमिटेड है, ट्वेंटी नाइन्थ मार्च का एक्सपायरी है। मुझे लग रहा है बॉस लिमिटेड में जो है अभी भी प्रॉस्पेक्ट है, अभी भी जो है ये ऊपर जाएगा। ये आपका 51,000 का प्रॉफिट दिखा रहा है। फिर से बता दूं, ये जो है एक पेपर Trading ऐप है, तो मैं जो है क्लासेस लेता हूँ NISM के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे मुझे लाइव बताना होता है। ये जो है एक पेपर Trading ऐप है, जो प्रॉफिट एंड लॉस हो रहा है वो पेपर Trading का है। मैं लाइव क्लासेस लेता हूँ आपको NISM के रिगार्डिंग, तो मुझे लाइव में बताना होता है चीज़ों को कि बच्चे आसानी से समझ पाए। तो ये पेपर Trading ऐप है, इसको देख के टेम्प्ट मत होना, सिंपल है। यहाँ पे देखो मुझे लग रहा है बॉस लिमिटेड जो है इसमें बाइंग बनी हुई है। आज मार्च का एक्सपायरी है, मैं क्या करूंगा रोल ओवर करने के लिए यहाँ पे मैं एग्जिट करूंगा। देखो यहाँ मैंने बाई किया हुआ है तो एग्जिट करूंगा, सेल आ जाएगा। सेल आ गया, मैं सेल के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, मेरा प्रॉफिट बुक हो गया है। लेकिन मुझे लग रहा है प्रॉस्पेक्ट अभी और भी है नेक्स्ट मंथ का। मैं क्या करूंगा, अप्रैल मंथ का कॉन्ट्रैक्ट जो है बाई कर लूंगा, क्योंकि मैंने बाई किया हुआ था, मुझे लग रहा है ये और ऊपर जाएगा तो मुझे बाई में ही रहना है। बाई कर लिया अप्रैल मंथ का कॉन्ट्रैक्ट और यहाँ पे देख लो बॉस लिमिटेड अप्रैल मंथ के कॉन्ट्रैक्ट में मैंने एंट्री कर लिया है और मेरा जो लास्ट Trading प्राइस है, एंट्री प्राइस है वो इतना है, जो प्रॉफिट है ऑलरेडी बुक हो चुका है। तो सिंपल है, इसको आप ऐसे करके जो है कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। और ये जो आपका लॉसेज है ये पर डे बेसिस पे जो है आपको मेंटेन करना होगा, इसी को बोलते हैं एम टू एम। तो ये आपको मेंटेन करना होता है, क्योंकि यहाँ पे आप मार्जिन में जो है ट्रेड करते हो। ऑप्शंस में क्या होता है, लॉस होता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है आपका। बाइंग में, बाइंग में ऑलरेडी आपने पूरे पैसे पे कर दिए होते हैं, तो उसमें कोई एम टू एम मेंटेन करने की जरूरत नहीं है आपको, खासकर option buying, call put buying में। अगर मान लो फ्यूचर आप बाई सेल करते हो या फिर ऑप्शन आप सेल करते हो, तो जो भी आपका प्रॉफिट एंड लॉस है अगर निगेटिव है तो वो आपको मेंटेन करना होगा at the end of the day. अगर मेंटेन नहीं करोगे तो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस जो है वो पेनल्टी जो है वो लगती रहेंगी। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आपका। रोल ओवर क्या होता है, लॉस हो रहा है तो भी रोल ओवर कर सकते हो, प्रॉफिट हो रहा है तो भी आप रोल ओवर कर सकते हो, अगर आपको नेक्स्ट मंथ का प्रोस्पेक्ट जो है अच्छा दिख रहा है तो। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। मैं आशा करता हूँ वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।